हेलो दोस्तों, YouNEXT में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं UPPCS DHO का जो प्री हुआ था आज 1 अगस्त को, वो क्वेश्चन पेपर हम लोग देखेंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि आज का जो क्वेश्चन है वो किस तरह का आया था और क्या लेवल था क्वेश्चन का, यह सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर देखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले कहूँगी कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो दोस्तों आपको यहाँ पर बता दें कि ये जो क्वेश्चन है, अगर मैं पूरा एक एक करके सारे क्वेश्चन पढ़ने लगूँ तो बहुत टाइम लग जाएगा। तो आप सबको बता दें कि जो क्वेश्चन मैंने जिस तरह से अभी देखा है तो क्वेश्चन का जो लेवल है वो मॉडरेट है और जो आपके क्वेश्चंस आए थे जिस तरह से मैंने आपको बताया था, हमेशा मैं कहती थी कि जो करंट के क्वेश्चंस है उसको आप लास्ट थ्री मंथ और सिक्स मंथ का क्वेश्चन अच्छे से कर लीजिए। तो करंट भी लास्ट थ्री मंथ से ही ज़्यादातर पूछे गए हैं, जैसे जून से क्वेश्चंस आए हैं। और जो करंट और जीके वाला जो आपका पोर्शन है वहाँ पर भी जो करंट के क्वेश्चंस है वो एग्रीकल्चर रिलेटेड भी हैं और मैंने देखा है कि उत्तर प्रदेश स्पेशल भी क्वेश्चंस वहाँ पर पूछे गए हैं। तो दोस्तों जैसा मैं आपको पहले से बताती आ रही थी वैसे ही टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं। और आपको बता दें कि ये जो आपका पूरा पूरा फुल क्वेश्चन पेपर है वो आपको मेरे टेलीग्राम पे मिल जाएगा, मैंने वहाँ पे अपलोड कर दिया है। आप जाके टेलीग्राम से इस पूरे क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड करके देख सकते हैं। और आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि आपका पेपर कैसा हुआ और कितने क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट किए, जिससे कि मैं आपको बता सकूँ कि कितना cutoff जाएगा और एक cutoff का अंदाज़ा लग सके। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि देखिए यहाँ उत्तर प्रदेश स्पेशल से भी क्वेश्चन आए हैं। उत्तर प्रदेश में किस जनपद में मॉडर्न कोच फैक्ट्री स्थापित है, तो इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछे गए हैं। मैंने जो देखा जीके और एग्री जीके और करंट का जो लेवल है वो मुझे थोड़ा मॉडरेट ही लगा, ज़्यादा टफ नहीं था। और एग्रीकल्चर का भी जो लेवल है वो इसी तरह का है, ज़्यादा टफ है नहीं। अगर आपने थोड़ा सा भी अच्छे से पढ़ा होगा लास्ट टू टू थ्री मंथ्स तो आप बहुत अच्छे से अटेम्प्ट कर पाए होंगे। तो आप लोग मुझे अपना जो अटेम्प्ट है वो कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपने कितना क्वेश्चन किया, आपको क्वेश्चन का लेवल कैसा लगा और आपने टोटल कितने अटेम्प्ट किए हैं, तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए। और इस पेपर को आप मेरे टेलीग्राम से जा करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आप सबको बता दें कि क्वेश्चन का लेवल मुझे तो मॉडरेट लगा है और मुझे तो बहुत सही लगा, और आप लोगों को कैसा लगा ये इसका इंतज़ार रहेगा। तो जो भी क्वेश्चंस आए थे बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस आए थे और बहुत ही मतलब कह सकते हैं कि ऐसा नहीं कि हाँ कुछ भी पूछ दिया है, ऐसा कुछ नहीं है। जो भी जीके के क्वेश्चन से, जैसे कि कॉन्स्टिट्यूशन से क्वेश्चंस पूछे गए थे, सारे मतलब फैक्चुअल ही थे, ऐसा कुछ घुमा के भी बहुत ज़्यादा नहीं पूछा गया और डायरेक्ट ही क्वेश्चंस था। आप देखिए यहाँ पर, तो मुझे तो बहुत ही मतलब सही लगा है। तो चलिए दोस्तों आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। फिर मिलते हैं नए वीडियो में cutoff के साथ, ताकि मैं इसका आइडिया लगा सकूं आपके कमेंट को देख करके कि आपने कितने क्वेश्चंस किए हैं। और मैंने अपने चैनल पे, आप लोग कम्युनिटी में जाके देख सकते हैं, एक पोल कंडक्ट करवाया है, तो आप लोग उस पोल में ज़रूर हिस्सा लीजिए और वहाँ पे अपने अटेम्प्ट बताइए, ताकि इससे एक अंदाज़ा लगाया जा सके कि किसने कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं। तो अगले वीडियो में मैं मिलती हूँ आपके साथ cutoff के साथ कि कितना cutoff है, और मैं थोड़ा सर्वे वगैरह भी कर लूँ, मैं बाकी लोगों से भी पता कर लूँ कि उन्होंने कितने अटेम्प्ट किए हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.